आप लोग हमेशा देखते होंगे कि उपासना स्थल कानून 1991 हमेशा चर्चा में बना रहता है। इसे आप लोग पूजा स्थल अधिनियम के नाम से भी जानते हैं और इसे आप लोग places of worship act 1991 के नाम से भी जानते हैं। आप लोग उत्तर प्रदेश में जाइए और आप देखिए राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद का मामला ले लीजिए, फिर आप लोग अयोध्या की बात कर रहा हूं मैं, फिर आप देखिए आप लोग बनारस आ जाइए, ज्ञानवापी मस्जिद का मामला ले लीजिए। ऐसा कहा जाता है कि इससे भगवान के मंदिर को तोड़कर ये मस्जिद ज्ञानवापी मस्जिद बनाई गई है। फिर आप लोग मथुरा चले जाइए, श्री कृष्ण भगवान की जन्मभूमि और ईदगाह मस्जिद का जो विवाद बना हुआ है उसे देख लीजिए आप लोग। और कई इतिहासकार कहते हैं कि हमारे देश में 3000 से ज्यादा ऐसे स्थान हैं जहां हिंदू और मुसलमानों के बीच विवाद का कोई कारण बना हुआ है। और आप देखिए राम जन्मभूमि और बाबरी मस्जिद के मामले में दो समुदायों के बीच, दो धार्मिक समुदायों के बीच किस तरह से आप देखिए खाई दूरियां पैदा कर दी थी। हमारे देश में आप देखिए सांप्रदायिक हिंसा हुई, दंगे हुए और हमारे देश में आतंकी हमले भी हुए उस वजह से। तो इन सभी परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए इस तरह की घटनाएं आगे ना हो, एक कानून लाया गया था और उस कानून को ही आप लोग पूजा स्थल अधिनियम 1991 या उपासना स्थल अधिनियम 1991 के नाम से जानते हैं। इस कानून में सीधी सी बात कह दी गई थी कि 15 अगस्त 1947 इस दिन हम लोग आजाद हुए थे। उसके पहले जो कुछ भी हुआ हो, चाहे वो हिंदुओं के धार्मिक स्थल तोड़े गए हों या आप देखिए मस्जिदें तोड़ी गई हों मुस्लिमों की, या किसी और धार्मिक स्थल, धर्म के धार्मिक स्थल तोड़े गए हों, उन सबको भूल जाना होगा। 15 अगस्त 1947 को जहां मंदिर है वहां हमेशा मंदिर रहेगा, जहां मस्जिद है वहां हमेशा मस्जिद रहेगी, किसी भी धार्मिक स्थल में परिवर्तन नहीं किया जाएगा। लेकिन आप देखते हैं कि राम मंदिर का मामला लंबे समय से आप देखते हैं कि कोर्ट में बना हुआ था, तो उसे इस एक्ट से बाहर रखा गया था। अब देखने को यह मिल रहा है कि इस कानून को ही चुनौती दी गई है अदालत में। तो अभी हाल में ही अदालत ने, जो हमारी सर्वोच्च अदालत है ना, सुप्रीम कोर्ट है ना, इसने आप देखिए कि इसके वैधता के मामले में मामले को स्थगित करते हुए केंद्र सरकार को इस मामले पर अपना रुख स्पष्ट करने के लिए 31 अक्टूबर 2023 तक का समय दिया है कि केंद्र क्या कहती है, केंद्र सरकार इस कानून के बारे में क्या कहती है।
और अगर हम लोग सर्वोच्च अदालत की बात करें तो संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत आप देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की बात की गई है। 28 जनवरी 1950 में की स्थापना हुई थी और इसमें जो न्यायाधीश रहते हैं उनकी सेवानिवृत्ति की उम्र पैंसठ साल रखी गई है। ये भी आप लोग याद रखिएगा। एक बार आप लोग उत्तर प्रदेश को देख लीजिए, क्योंकि ये मामला चलता है तो इस पर खूब राजनीति भी होती है और उत्तर प्रदेश आपका राजनीति की दृष्टि से भी काफी महत्वपूर्ण है। लखनऊ इसकी राजधानी, इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। राज्यों में बिहार हो गया, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और दिल्ली। आठ राज्यों से लगती है और एक केंद्र शासित प्रदेश से लगती है दिल्ली से। सबसे ज्यादा राज्यों से सीमा लगती है आपकी उत्तर प्रदेश की। और जनसंख्या में के मामले में भी उत्तर प्रदेश टॉप पर है, पहले नंबर पर है। यहाँ विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में आपको 80 सीटें आपको देखने को मिलेंगी। और ऐसा कहा जाता है कि जो दिल्ली की गद्दी है ना, उसका रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर जाता है। और अधिकतर प्रधानमंत्रियों को आप लोग देखेंगे तो उत्तर प्रदेश से ही निकल के आए हुए हैं। उनका निर्वाचन क्षेत्र देख लीजिए या उनका गृह क्षेत्र उत्तर प्रदेश ही रहा है। ठीक है, चलिए अब हम लोग इस कानून के बारे में बात कर लेते हैं। क्या कहता है ये कानून? तो उपासना स्थल अधिनियम या किसी भी उपासना स्थल के रूपांतरण को प्रतिबंधित करने और उसके धार्मिक स्वरूप के रखरखाव और उससे संबंधित या उसके अनुषंगिक मामलों के लिए एक अधिनियम के रूप में वर्णित किया गया, जैसा कि यह 15 अगस्त 1947 को था। कहने का सीधा सा मतलब है 15 अगस्त 1947 को जो स्थिति बनी हुई थी वही स्थिति हमेशा बनी रहेगी। इस कानून में सीधा सा यही कहा गया है। अधिनियम के प्रावधान क्या कहते हैं? तो धर्मांतरण पर रोक धारा ये तीन कहती है। यह धारा किसी भी उपासना स्थल के परिवर्तन पर रोक लगाने का प्रावधान करती है। अर्थात कोई भी व्यक्ति किसी भी धार्मिक संप्रदाय या उसके किसी वर्ग के उपासना स्थल को उसी धार्मिक संप्रदाय के किसी भिन्न वर्ग या किसी भिन्न धार्मिक संप्रदाय या उसके किसी वर्ग के उपासना स्थल में परिवर्तन नहीं करेगा। यानी कि कहने का मतलब है, आप देखिए कि मुस्लिमों में भी अलग-अलग मुस्लिम होते हैं, हिंदुओं में भी आप देखते हैं कि अलग-अलग भगवान होते हैं अलग-अलग समुदाय जातियों के, तो उनमें भी परिवर्तन नहीं किया जाएगा, ये भी कह रहा है यह अधिनियम। ये आप देखते हैं कि धार्मिक प्रकृति का रखरखाव, ये धारा चार एक यह घोषणा करती है कि 15 अगस्त 1947 तक अस्तित्व में आए उपासना स्थलों की धार्मिक प्रवृत्ति पूर्वा पूर्ववत बनी रहेगी, जैसा 15 अगस्त को है उसी तरह की हमेशा बनी रहेगी। लंबित मामलों का निवारण धारा चार दो में, और इसमें आप देखते हैं कि जो अदालतों में लंबित मामले हैं उनका क्या होगा। तो 15 अगस्त 1947 को मौजूद किसी भी उपासना स्थल की धार्मिक प्रकृति के परिवर्तन के संबंध में किसी भी न्यायालय के समक्ष लंबित कोई भी मुकदमा या कानूनी कार्रवाई समाप्त हो जाएगी और कोई नया मुकदमा या कानूनी कार्रवाई शुरू नहीं की जाएगी इसमें। लेकिन आप देखेंगे राम मंदिर के मामले को इससे बाहर रखा गया था, ये भी आप लोग याद रखिएगा।
अब इसमें अधिनियम के अपवाद देखें तो धारा पांच, यह अधिनियम प्राचीन और ऐतिहासिक स्मारकों, पुरातात्विक स्थलों तथा प्राचीन स्मारक एवं पुरातत्व स्थल अवशेष अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन के अंतर्गत आने वाले अवशेषों पर लागू नहीं होता है और वे मामले भी इसमें शामिल नहीं है जो पहले ही लागू हो चुके हैं या सुलझे हुए हैं और इस तरह के विवादों में सिद्धांत लागू होने से पहले तय किए गए रूपांतरण शामिल हैं। यह अधिनियम आप देखें कि अयोध्या में राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद के नाम से पहचाने जाने वाले विशिष्ट उपासना स्थल तक विस्तारित नहीं है, वो इसके अंडर में नहीं आता था और जिसमें इससे जुड़ी कोई कानूनी कार्रवाई भी शामिल है। और दंड धारा छह क्या कहता है? यह धारा अधिनियम का उल्लंघन करने पर अधिकतम तीन वर्ष की कैद और जुर्माने सहित दंड निर्दिष्ट करता है। यानी कि कहते हैं कि इस अधिनियम का कोई उल्लंघन करता है तो उस पर आप देखिए तीन साल की कैद हो सकती है और साथ में उस पर जुर्माना भी लगेगा। अब आप देखिए बहुत सारे लोग इसके पक्ष में हैं, लेकिन बहुत सारे लोग इसकी आलोचना भी कर रहे हैं। आलोचना क्यों कर रहे हैं? न्यायिक समीक्षा पर रोक, ये इनका तर्क है। आलोचकों का तर्क है कि अधिनियम न्यायिक समीक्षा को रोकता है, जो संविधान का एक मूलभूत पहलू है। और उनका मानना है कि यह प्रतिबंध नियंत्रण और संतुलन प्रणाली को कमजोर करता है और संवैधानिक अधिकारों की रक्षा में न्यायपालिका की भूमिका को सीमित करता है कानून। और इसमें दूसरा आलोचना वाले पक्ष क्या लेते हैं? पूर्वव्यापी कट ऑफ तिथि, धार्मिक स्थल स्थलों की तिथि निर्धारित करने के लिए एक मनमानी तिथि स्वतंत्रता दिवस उन्नीस सौ सैंतालीस का उपयोग करने के लिए इस अधिनियम की आलोचना की जाती है। और विरोधियों का तर्क है कि यह अंतिम तिथि ऐतिहासिक अन्यायों की उपेक्षा करती है और उस तिथि से पहले अतिक्रमणों के निवारण को अस्वीकृत करती है। ये कह रहे हैं कि अगर ऐसा है तो आप देखते हैं कि और पहले ले जाइए इसे, ये कहकर भी आलोचना की जाती है। धर्म के अधिकार का उल्लंघन भी कहते हैं। आलोचकों का दावा है कि अधिनियम हिंदुओं, जैनियों और बौद्धों और सिखों के धार्मिक अधिकारों का उल्लंघन करता है। उनका तर्क है कि उनके उपासना स्थलों पर दावा करने और पुनर्स्थापना करने की उनकी क्षमता को प्रतिबंधित करता है और जिसे धर्म का पालन करने की उनके अनुयायियों की स्वतंत्रता में बाधा उत्पन्न करती है। संविधान के भाग तीन को आप लोग पढ़ते हैं, आपको मौलिक अधिकार दिए गए हैं जिसमें धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार भी आपको शामिल है। और आप देखते हैं कि मुस्लिम जो भी शासक रहे हैं उन पर इस तरह के आरोप लगे भी हैं और कई जगह ये देखने को भी मिला है कि उन्होंने कई धार्मिक स्थलों को, हिंदुओं के धार्मिक स्थलों को तोड़कर मस्जिदें बनाई, अपने स्थान बनाए, तो उसको लेकर भी आलोचना होती है। धर्मनिरपेक्षता का उल्लंघन, इस अधिनियम का विरोध करने वाले ये भी तर्क देते हैं कि यह अधिनियम धर्मनिरपेक्षता के सिद्धांत का उल्लंघन करता है और एक समुदाय को दूसरे समुदाय से अधिक महत्व प्राथमिकता प्रदान करता है। उनका यह भी तर्क है कि यह कानून के तहत सभी धर्मों के साथ साथ समान व्यवहार की भावना को कमजोर भी करता है। आप लोगों को क्या करना है, आलोचना के पॉइंटों में ये हेडलाइन केवल आपको नोट कर लेना है। फिर अगर आप लोगों के लिए आंसर राइटिंग करनी है तो इनका आप लोग विस्तार से थोड़ा बता सकते हैं।
अयोध्या विवाद मामले को अलग रखा जाना, अयोध्या विवाद मामले को अलग रखा जाना भी इस अधिनियम की आलोचना का एक कारण है। इस अधिनियम का विरोध करने वाले इसकी निरंतरता पर सवाल उठाते हैं और धार्मिक स्थलों के साथ हो रहे भेदभावपूर्ण व्यवहार को लेकर चिंता भी व्यक्त करते हैं। अब आप देखिए अधिनियम पर सर्वोच्च न्यायालय का रुख क्या है, सर्वोच्च न्यायालय क्या कहता है। उपासना स्थल अधिनियम के को सर्वोच्च न्यायालय भारतीय संविधान की धर्मनिरपेक्षता के प्रति प्रतिबद्धता को बनाए रखते रखने वाले एक विधायी कार्यवाही के रूप में देखता है और यह अधिनियम सभी धर्मों के बीच समानता सुनिश्चित करने के लिए राज्य के संवैधानिक दायित्व को लागू करता है और यह प्रत्येक धार्मिक समुदाय के उपासना स्थलों के संरक्षण की गारंटी भी देता है। क्या देता है? गारंटी भी देता है। अब आगे हम लोग देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है, अदालत क्या कहती है, हमारी सरकार इस कानून के बारे में क्या कहती है और जो भी कहेगी उससे आप लोग अपडेट होते रहा करिएगा। और मैं इसीलिए हमेशा आप लोगों से कहता भी हूँ कि आप लोग कम से कम एक न्यूज़पेपर हर हाल में फॉलो करते रहिए और जैसे आप लोग देखेंगे आगे जो भी घटनाएं घटेंगी उनके बारे में आप लोग अपडेट रह पाएंगे। तो इतने पॉइंट आप लोगों को इसके बारे में याद रखना है हर हाल में, इससे क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना बनी रहेगी।